नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि पंजाब में फिर से जो खालिस्तान की मांग है वो क्यों उठ रही है। और यहाँ पर लिखा है भिंडरावाला 2.0, ये क्या है? देखिए, ये जो आप शख्स देख रहे हैं इसका नाम है Amritpal Singh. इसके कारण जो है खालिस्तान का मुद्दा फिर से गरमाया हुआ है पंजाब में। अब ये भिंडरावाला 2.0 क्यों लिखा? क्योंकि आप अगर इसके जो भी काम देखेंगे, जैसे भी भाषण इसके सुनेंगे, वो सारे के सारे हूबहू मिलते हैं भिंडरावाला से। अब यहाँ पर भिंडरावाला की क्या स्टोरी थी और अब अमृतपाल की क्या स्टोरी है, इसने कहाँ से शुरुआत की, और अब फिलहाल पंजाब में जो खालिस्तान की मांग को लेकर क्या कैसी सिचुएशन है, कौन इसको गरमा रहा है, इन तमाम बातों के हम ऊपर इस वीडियो में देखने वाले। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए, अब यहाँ पर आप कुछ न्यूज़ की जो हेडलाइन है वो देखेंगे कि विद आर्म्स के centre gears up for terror crackdown on Khalistan leader. भाई साहब, इस इंसान को पकड़ने के लिए सेंटर यानी जो हमारी जो केंद्र सरकार है, साथ ही साथ जो पंजाब की जो गवर्नमेंट है, उन दोनों ने साथ मिलकर इस आतंकवादी को, जो खालिस्तानी लीडर है, इसको पकड़ने के लिए एक मुहिम चलाई। काफ़ी सारे ऑपरेशन किए गए। देखिए, बहुत ज़्यादा ये जो सिचुएशन जो गंभीर कब हो गई, ये इंसान अपने एक साथी को छुड़वाने के लिए पंजाब में एक पुलिस स्टेशन के ऊपर धावा बोल देता है और वहां से अपने एक साथी को छुड़वा के ले आते हैं। अब इस इंसान को लगता है कि भाई ये तो सबसे बड़ा मतलब खिलाड़ी है, इसको कोई पकड़ नहीं सकता। लेकिन ये छछुंदर ऐसे होते हैं कि भाई ये एक ऐसा समझिए, इस देश में कानून से बढ़कर कुछ है नहीं। बस पुलिस वाले जब तक आपके ऊपर एक तरीके से होता है ना कि आप रेड लाइट क्रॉस करके जा रहे हो, आपने लगा रहे हैं हमने तो बहुत बड़ा काम कर दिया, रेड लाइट क्रॉस कर ली, क्योंकि वो इसलिए था क्योंकि पुलिस वाले ने इतना ध्यान आपके ऊपर दिया नहीं। अगर उसका ध्यान आपके ऊपर होता तो भाई वो आपको रेड लाइट क्रॉस करने देता। ऐसा ही कुछ समझ लीजिए, ये ऐसा इंसान था, इसने कुछ ऐसी हरकतें कर दी भाई पुलिस तब तक इसको ऐसे इग्नोर कर रही थी, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हो गई कि इग्नोर नहीं कर सकती, तो इसके ऊपर यहाँ पर कार्रवाई स्टार्ट कर दी। कार्रवाई जब इसके ऊपर स्टार्ट कर दी, जो इंसान मर्सिडीज में घूमने वाला इंसान, मतलब ये मर्सिडीज में घूम घूम कर लोगों को एक तरीके से भड़काने के वाले भाषण दे रहा है, देश को तोड़ने की बातें ये जो कर रहा है, यहाँ पर इसकी ऐसी सिचुएशन हुई, ऐसी हालत इसकी हो गई कि ये जो है रिक्शे में कभी भाग रहा है, कभी छतरी लेकर भाग रहा है, मतलब कि अपने आप को छुपाने के लिए ऊपर छत छाता खोल रखा है, उससे ये भाग रहा है, इधर उधर लिफ्ट मांगता हुआ घूम रहा है ये इंसान। और इसके जितने भी आस पड़ोस के जो भी इसके भाई बंधु हैं वो गिरफ्तार कर लिए गए हैं। आज इसकी ऐसी सिचुएशन है। तो एक तरीके से ये भागने में तो सफल रहा है। और साथ ही साथ हम जानेंगे कि जो स्टोरी है खालिस्तान की शुरुआत कहाँ से होती है और वर्तमान की सिचुएशन में भी हम बात करेंगे। तो यहाँ पर अब आते हैं खालिस्तान आंदोलन। देखिए कौन था अमृतपाल, इसके बारे में जाने कौन था यानी कौन है, इसको समझ लीजिए। देखिए 2012 में ये काम के सिलसिले में दुबई गया था। 2022 के अंदर, सितंबर 2022 के अंदर ये भारत में लौटा और सितंबर के अंदर ही इसको वारिस पंजाब दे एक संगठन समझ लीजिए, उसका एक तरीके से इसको मुखी बना दिया जाता है, मुखिया बना दिया जाता है। भाई जब इसको मुखिया बना दिया गया, अब आप सोच कर देखिए इसके पास ऐसा क्या हो गया कि 2022 के अंदर आता और उसी के महीने में उसको मुखिया बना दिया जाए। इसने ऐसा क्या कर दिया ऐसा कि यहाँ पर इसको मुखिया बनाया गया। अब यहाँ पर आप इन सब चीज़ों को अगर गौर करेंगे, इस इंसान के पास काफ़ी सारी जो है एलिगेशन या फिर ऐसे जो गवर्नमेंट के द्वारा, एजेंसीज के द्वारा निकाली गई हैं कि इसके पास काफ़ी सारे पैसे जो हैं वो लेन देन होती रही है, इसके अकाउंट में काफ़ी सारे पैसे वह आते रहे हैं। तो अगर हम जानें, देखिए खालिस्तान आंदोलन जो है वर्तमान पंजाब, देखिए भारत और पाकिस्तान दोनों से एक अलग संप्रभु सिख राज्य के लिए एक लड़ाई है। अब यहाँ पर बोले तो पाकिस्तान भी आता है, लेकिन ज़्यादातर आप मुद्दा देखेंगे सिर्फ भारत में ही भड़कता हुआ नजर आता है। ये कौन करता है? ये भाई साहब, ये पाकिस्तान बैठे। अगर आप कहीं ना कहीं इस खालिस्तान की मुहिम को जाने तो यहाँ पर पाकिस्तान अपनी एक 1971 के अंदर जैसे बांग्लादेश अलग कर दिया था पाकिस्तान से, तो अब कहीं ना कहीं ये चाहता है पाकिस्तान कि भारत से खालिस्तान नाम की एक जगह भी अलग कर दी जाए। तो यहाँ पर एक ये कहीं ना कहीं टेरर फंडिंग भी करता है इस चीज़ को लेकर। और भारत में आप जानते हैं कि खालिस्तान, खालिस्तान के बलूचिस्तान जो है वो पाकिस्तान में, और वहाँ पर काफ़ी सारे विरोध हो रहे हैं, उससे अलग होने की मांग हो रही है। तो वहाँ पर भी कहाँ जो पाकिस्तान ने सोच रहा है अगर ये बलूचिस्तान भी अलग हो गया तो ये बचेगा क्या, तो कुत्ते जैसी शक्ल वाले जो पाकिस्तान है वो इस तरीके के मनगढ़ंत चीज़ें कर रहा है। खैर, Operation Bluestar चलाया गया उन्नीस सौ चौरासी के अंदर, ऑपरेशन ब्लैक थंडर चलाया गया उन्नीस सौ छियासी और उन्नीस सौ अट्ठासी में। उसके बाद जो था ये आंदोलन जो दबा दिया गया। किंतु ये जो सिख आबादी विशेष रूप से जो कनाडा है, ब्रिटेन है, ऑस्ट्रेलिया है, यहाँ पर सिख प्रवासियों की सहानुभूति और उनका समर्थन प्राप्त करने के लिए ये सदैव जो वो खालिस्तान एक तरीके से समझिए वो क्रियाशील यानी एक्टिव मोड में ही रहते हैं। अभी हाल ही में ब्रिटेन में आपने देखा कि वहां पर कैसे खालिस्तानियों ने भारत के एक तरीके से उस झंडे का अपमान किया, लेकिन वहीं पर इनके खिलाफ कार्रवाई कर दी भी गई थी। ये देखिए कुछ मुट्ठी भर लोग हैं इनसे, ऐसा नहीं कि आप समझे कि सिख जो हैं यहाँ पर खालिस्तान की मांग कर रहे हैं, सारे सिख कभी भी खालिस्तान की मांग नहीं कर रहे हैं, वो विरोध ही करते हैं। देखिए ये कुछ जो लोग हैं अपना कामकाज तो है नहीं, रोटी अपना कैसे चलाएं भाई, कैसे चलाएंगे? तो यहाँ पर इनके पास बनता है कि धार्मिक जो होता है ना कि धर्म के आधार पर लोगों को भड़काया जाए, लोगों से सहानुभूति ली जाए, तो ये वो लोग हैं सहानुभूति के नाम पर आते हैं, दंगे भड़काते हैं और चले जाते हैं। लेकिन अभी फ़िलहाल गवर्नमेंट जो है या फिर कहेंगे जो एजेंसीज हैं वो इसके पीछे पड़ी हुई हैं। अभी ये बाहर नहीं गया है, इसको ये देश के अंदर ही घूम रहा है, इसको भी जल्द ही गिरफ्तार कर लिया जाएगा। फिर ये जो मर्सिडीज में बैठ के भाषण देने वाले जो लोग हैं वो जल्द ही आपके सामने पता चलेगा इनकी असली औकात क्या है।
तो ये होता है ना कि उन आर्टिकल उन्नीस उन्नीस का ये उपयोग करते हैं, कहते हैं कि हमें तो बोलने की स्वतंत्रता है, तो बोलने की स्वतंत्रता है तो साथ ही साथ हम कुछ ऐसा बोल देते हैं कि भाई साहब देश के खिलाफ ही, देश से अलग होने की बात कर देते हैं। तो ये अनपढ़ लोग उस कॉन्स्टिट्यूशन को ध्यान से पढ़ते नहीं हैं। उस आर्टिकल उन्नीस में ये बात भी बोली होती है कि भाई साहब आपके ऊपर प्रतिबंधित भी है, कि ऐसा नहीं है कि आपको उन्नीस अनुच्छेद उन्नीस जो है ये बोलने की आज़ादी देते हैं, तो उसका मतलब ये थोड़ा ना है कि देश के खिलाफ ही बोलना स्टार्ट कर दो। तो ये अनपढ़ लोग हैं वो जिनको कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में जानकारी नहीं है, तो इनको पहले जानकारी लेनी चाहिए। खैर अब आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा हम इसके टाइमलाइन के बारे में बात करते हैं कि शुरुआत कहाँ से होती है। देखिए, जो खालिस्तान की मांग है उसकी आंदोलन की उत्पत्ति है भारत की स्वतंत्रता के बाद और धार्मिक आधार पर जो विभाजन हुआ था उसके कारण हुई थी। 1947 के अंदर आपको पता है कि भारत पाकिस्तान बने थे। पाकिस्तान जो है वो धर्म के आधार पर विभाजन हुआ था उसका। भारत और पाकिस्तान के मध्य जो विभाजित जो पंजाब प्रांत में सबसे अधिक जो सांप्रदायिक हिंसा हुई थी, क्यों हुई थी? क्योंकि काफी सारे लोग लोगों को, लाखों लोगों को शरणार्थी बनने भी विवश हुए थे। इस विभाजन के कारण जो आप देखेंगे ना कि महाराजा रणजीत सिंह के जो एक महान सिख साम्राज्य का एक राजधानी क्षेत्र थी लाहौर, वो पाकिस्तान के नियंत्रण में चलेगी। साथ ही सिख समुदाय के जो संस्थापक गुरु नानक का जन्म स्थान जो है वो नानकाना साहिब कहाँ चला गया। कई उसके अलावा जो काफ़ी सारे पवित्र स्थान हैं वो भी पाकिस्तान के अधिकार में चले गए। अब इसके अलावा क्या होता है, देखिए स्वायत्त पंजाब सूबे की मांग बढ़नी स्टार्ट होती है। ये सब होने के बाद देखिए पंजाबी भाषी राज्य के निर्माण और अधिक स्वायत्तता, मतलब कि हमें और अधिक पावर चाहिए, हम अपनी जो राजनीति अपने ढंग से चलाना चाहते हैं, अपना राज्य अपने ढंग से चलाना चाहते हैं, इसकी जो है वो संघर्ष की शुरुआत हो जाती है। यहाँ पर इसको लेकर एक पंजाबी सूबा आंदोलन की भी शुरुआत होती है। वर्षों के विरोध के बाद वर्ष उन्नीस सौ छियासठ में पंजाब को पंजाबी सूबे की मांग को प्रतिबंधित करने के लिए पुनर्गठित किया गया था और उसी वक्त पंजाब राज्य को हिंदी भाषी, मतलब कि पंजाबी और हिंदी बोलने वालों को अलग कर दिया गया था, जिसको लेकर हिमाचल प्रदेश और हरियाणा को यहाँ पर पंजाब से काटकर अलग बनाया गया था। अब फिर इसके बाद आता है ये 1966 की बात है, फिर यहाँ पर शुरुआत होती है 1973। 1973 में क्या हुआ, एक नए बहुल पंजाब के प्रमुख दल अकाली दल ने मांगों की एक सूची जारी की, जिसमें उन्होंने राजनीतिक मांगों के अतिरिक्त आनंदपुर साहिब प्रस्ताव में पंजाब से संबंधित चीनी क्षेत्रों को पूर्ण स्वायत्तता की मांग की। इसके अलावा पृथक राज्य और अलग संविधान की भी मांग की, मतलब कि एक हमें अलग राज्य बना दिया जाए और एक अलग से हमारा संविधान बना दिया जाए। यह 1973 में मांग उठकर सामने आने लगी, जबकि अकालियों ने बार बार यह स्पष्ट किया था कि हम भारत से अलग होने की मांग नहीं कर रहे हैं। भारत के लिए आनंदपुर साहिब प्रस्ताव काफी ज्यादा गंभीर का गंभीर चिंता का विषय बन गया था उस वक्त। अब इसके अलावा अगर हम बात करें, फिर आता है भिंडरावाला की एंट्री। ये था जरनैल सिंह भिंडरावाला, जो एक करिश्माई मतलब कि लोगों को भड़काऊ भाषण देने वाला, यहाँ पर ये करिश्माई उपदेशक यहाँ पर जरूर लिख दिया गया, लेकिन ये मेरे शब्द नहीं है, इंडियन एक्सप्रेस के शब्द है। उसने जल्द ही अकाली दल के नेतृत्व में विपरीत जो स्वयं को सिखों की प्रमाणिक आवाज के रूप में स्थापित कर लिया। ऐसा माना जाता है कि कांग्रेस के राजनीतिक लाभ हेतु अकालियों के खिलाफ खड़े होने के लिए भिंडरावाला को संजय गांधी का समर्थन प्राप्त था। हालांकि 1980 के दशक में भिंडरावाला की शक्ति इतनी ज़्यादा बढ़ गई थी कि सरकार के लिए वो खुद एक मुसीबत का कारण बन गया था। अब यहाँ पर देखिए, दिल्ली में ब्रिटिश उप उच्चायोग के बाहर जो है भारतीयों द्वारा जोरदार प्रदर्शन हुआ। अब यहाँ पर यह था कि ब्रिटेन के अंदर या फिर एक सैन फ्रांसिस्को यूएसए के अंदर भी क्या हुआ, खालिस्तान सपोर्टर्स ने हंगामा कर दिया था। अब इसको लेकर भारत के अंदर भी ऑब्वियसली उनका जो है प्रतिक्रिया आनी थी, प्रतिक्रिया आनी थी तो भारत सरकार ने एक बड़ा ही एक रोमांचक काम किया, उन्होंने टिट फॉर टैट किया। टिट फॉर टैट क्या किया, भारत भारत सरकार ने ब्रिटिश उच्चायोग के बाहर से उनकी सिक्योरिटी हटा दी। भाई साहब जैसे ही ये सिक्योरिटी हटाई, ब्रिटेन वालों ने जहां पर हमारे देश का उच्चायोग बैठते हैं वहां पर उन्होंने क्या किया, सिक्योरिटी लगा दी। पूरा सम्मान के साथ वहां पर आप देखेंगे झंडे को फहराया गया। इवन वहां की जो संसद, जैसे हमारे देश के संसद है, वहां की आप संसद समझ लीजिए, वहां पर भी भारत के लिए ये बात बोली गई थी कि हम किसी भी तरह का ये जो वायलेंस है वो टॉलरेट नहीं करेंगे, और यहाँ पर खालिस्तानियों को गुंडा भी वहां पर बोला गया था। ये सब चीज़ें हुई हैं। देखिए कितनी बड़े अचीवमेंट हम कह सकते हैं कि भारत के वो नाराज नहीं कर सकते हैं। आज की डेट में जो ऋषि सुनक वहाँ के जो प्रधानमंत्री हैं वो किसी भी कीमत पर भारत को नाराज नहीं कर सकते, क्योंकि देखिए फ्री ट्रेड एग्रीमेंट अगर भारत और यूके के बीच में हो जाता है ना तो इनकी सबसे बड़ी अचीवमेंट मांगी जाएगी। अब यहाँ पर आप समझें तो बिना भारत के यूके भी नहीं चल सकता। तो ये जब चीज़ें जो है वो हो रही हैं, टिट फॉर टैट, भारत भी जवाब यहाँ पर एक तरीके से ना जैसे को तैसा जवाब भारत भी दे रहा है। अब आते हैं धर्म युद्ध मोर्चा। उन्नीस सौ बयासी में भिंडरावाला ने अकाली दल के नेतृत्व के समर्थन में धर्म युद्ध मोर्चा नामक एक सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू कर दिया। उसने पुलिस के साथ प्रदर्शनों और झड़पों का निर्देशन करते हुए स्वयं मंदिर, स्वर्ण मंदिर परिसर को निवास स्थान बना लिया। आपको पता है कि ये जो भी आदेश देता था अपने आप को धर्म की आड़ में रखकर आदेश देता था, मतलब स्वर्ण मंदिर में जाके छुप गया था। अब ये भी ऐसी हरकत करने वाला था अमृतपाल। तो यहाँ पर ये जब स्वर्ण मंदिर में गया तो यह आंदोलन पहली बार आनंदपुर साहिब प्रस्ताव की शामिल मांगों की पूर्ति के उद्देश्य से तैयार किया गया, जिसमें राज्य की ग्रामीण सिख आबादी की चिंताओं को संबोधित किया गया था। हालांकि बढ़ते धार्मिक ध्रुवीकरण, इसने देखिए क्या हुआ, भिंडरावाला ने इतनी ज्यादा इसकी जातियां हो गई थी कि सांप्रदायिक हिंसा होनी थी। बसों के अंदर खासकर हिंदुओं को टारगेट किया जाने लगा और ढूंढ ढूंढ कर उनको मारे जाने लगा। इसके कारण इंदिरा गांधी की जो सरकार थी, आंदोलन को अलगाववादी घोषित कर दिया था उन्होंने कि भाई ये सब चीजें हो रही हैं वो सिर्फ एक तरीके से उग्रवाद या आतंकवाद को ये बढ़ावा दे रहे हैं। अब इसके बाद स्टार्ट होता है operation blue star. Operation blue star जो है वो 1 जून उन्नीस सौ चौरासी को शुरू हुआ, लेकिन भिंडरावाला और भारी हथियार से लैस उसके समर्थकों के उग्र प्रतिरोध के कारण सेना का ऑपरेशन टैंकों और हवाई उपयोग के साथ मूल उद्देश्य से अधिक बड़ा एवं हिंसक हो गया था।
अब ये पहुंच गया था भाई साहब स्वर्ण मंदिर के अंदर। अब स्वर्ण मंदिर में क्या हुआ, इस ऑपरेशन ने भिंडरावाला मारा गया, स्वर्ण मंदिर को उग्रवादियों से मुक्त करा लिया गया, लेकिन दुनिया भर के जो सिख समुदाय थे उनकी भावनाएं बहुत ज़्यादा प्रभावित हो गई थी, अत्यधिक आहत हो गई थी। इसलिए नहीं कि भिंडरावाला मारा गया, इसलिए कि स्वर्ण मंदिर के अंदर काफ़ी संख्या के अंदर देखिए आप सेना गई, जो अपने जूतों के साथ गई, वहां पर गोलीबारी चली, ये सब चीज़ें जो हैं सिख समुदाय को बहुत ज़्यादा आहत कर गई। अब बहुत ज़्यादा आहत कर गई, इसने खालिस्तान की मांग को और ज़्यादा भी तेज कर दिया था। अब यहाँ पर Operation Bluestar के परिणाम क्या निकले? अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी में प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की दो सिख अंगरक्षक जो उनके बॉडीगार्ड थे उन्होंने हत्या कर दी, जिसने विभाजन के बाद सबसे खराब प्रदर्शनकारी प्रदर्शक हिंसा को जन्म दे दिया था। सांप्रदायिक हिंसा को प्रदर्शन मतलब एक तरीके से समझिए हिंसा भड़क गई थी, जब बड़े पैमाने पर सिख विरोधी हिंसा में आठ हजार से अधिक सिखों का मारा गया था। इस घटना के प्रतिरोध में एक वर्ष बाद कनाडा के स्थित सिख राष्ट्रवादियों ने एयर India हवाई जहाज को भी विस्फोट से उड़ा दिया, जिसमें तीन सौ उनतीस लोग मारे गए थे। उन्होंने दावा किया था कि ये जो हमला है भिंडरावाला की हत्या का बदला लेने के लिए किया गया। पंजाब ने इस दौर सबसे खराब हिंसा देखी थी। वर्ष उन्नीस सौ पचानवे तक विद्रोह का केंद्र बना रहा पंजाब। बाद में इस आबादी का एक बड़ा हिस्सा उग्रवादियों के खिलाफ हो गया। साथ ही भारत ने आर्थिक उदारीकरण की दिशा में कदम बढ़ा दिए। मतलब यहाँ पर अब इकोनॉमिक रिफॉर्म में भी, लिबरलाइजेशन में भी हम आगे बढ़ने लगे थे। ये हो गया हमारे सामने ब्लू स्टार। आज की डेट में क्या स्थिति है खालिस्तान की? देखिए पंजाब के हालात जो है वो काफ़ी टाइम से शांतिपूर्ण रहे, किंतु विदेशों में कुछ सिख जो समुदाय हैं उनके द्वारा ऐसे आंदोलन देखे जाते रहे हैं। प्रवासियों में मुख्य रूप से ऐसे लोग शामिल हैं जो भारत में नहीं रहना चाहते। वहाँ खालिस्तान के लिए समर्थन अभी भी अधिक मजबूत है, क्योंकि इनमें बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके मन के अंदर उन्नीस सौ अस्सी के दशक की वो भयानक यादें जो हैं वो स्पष्ट रूप से विद्यमान है। सिखों की कुछ नई पीढ़ियों में Operation Bluestar, स्वर्ण मंदिर में बेहदबी, उसको लेकर अत्यधिक गुस्सा है वो भरा हुआ है। उन्नीस सौ अस्सी के दशक में जो एक अंधकार का युग माना जाता है, बहुत सारे लोग जो हैं वो भिंडरावाला को एक शहीद के रूप में देखते हैं। लेकिन इनका अर्थ यह नहीं है कि खालिस्तान आंदोलन के लिए वास्तव में राजनीतिक समर्थन प्राप्त होने लगा है। यहाँ पर मतलब आप समझिए कि कोई राजनीति इस चीज़ से जुड़ी नहीं है। लेकिन आप एक चीज़ देखिए, एक छोटा अल्पसंख्यक समुदाय अतीत की बातों में उलझा हुआ है और एक लोकप्रिय समर्थन के कारण, केवल एक लोकप्रिय समर्थन ही नहीं कि भाई यहाँ पर उनको सहानुभूति मिल रहा है, साथ ही साथ ये क्यों जिंदा है। आप देखिए कुछ ना कुछ ये लेफ्ट और राइट जो एक तरीके से होते हैं ना राजनीतिक दल, उनके कारण जो ये अपने आप का प्रभाव बनाए रखने में प्रयास कर रहे हैं। आज की डेट में अगर आप पंजाब के देखिए, ये तो चीज़ें अब यहाँ पर ख़त्म हो जाती हैं, लेकिन एक्चुअल में अगर आप पंजाब की सिचुएशन देखें तो वहाँ पर बेरोजगारी के जो हालात हैं, वहाँ पर आप लोगों को देखिए कैसे बाहर जा रहे हैं, क्यों जा रहे हैं, क्या रीज़न है। इवन वहाँ की जो गवर्नमेंट है खुद वीज़ा लगवाने में हेल्प कर रही है भारत के युवा, अ, मतलब कि जो पंजाब का युवा है उसको बाहर भेजने के अंदर, भाई बाहर जाकर आप पढ़ाई कर लीजिए, उसके अंदर स्कॉलरशिप दी जा रही है, सारी चीज़ें जो है वो खुद पंजाब सरकार कर रही है। तो ऐसे हालात ऐसे उत्पन्न हो गए हैं कि पंजाब में गो-, जो नौकरियाँ वो नहीं है। अब आप देखिए कितनी सारी बेरोजगारी वहाँ बढ़ती जा रही है। तो इन सब चीज़ों के कारण वहाँ पर एक न्यूज़ भी सामने आई कि, अ, जो बॉर्डर एरिया जो है पंजाब और पाकिस्तान का जो मिल रहा है, वहाँ पर ड्रोन की हेल्प से कैसे हथियार और हीरोइन जो है वो भेजी जा रही हैं पंजाब की युवा को बर्बाद करने के लिए। ये सारी चीज़ें हो रही हैं, ऐसी रिपोर्ट सामने आ भी रही हैं। तो इन सब चीज़ों को आप देखें तो कहीं ना कहीं पंजाब को उम्मीद थी कि जब इलेक्शन हुए कि आम आदमी पार्टी आएगी तो शायद कुछ नई चीज़ें ये लेकर आए, लेकिन आम आदमी पार्टी ने भी कुछ ऐसा कुछ खास किया नहीं। तो यहाँ पर इसको लेकर एक जो एक नेता सामने निकल कर आता है, इनका Amritpal Singh, वो ये कहता है कि देखिए नशे से मुक्त हो जाइए, मैं आपको एक नया पंजाब बना के दूंगा जहाँ सबको रोजगार मिलेगा। एक होप नजर आने लगती है और लोग इस झूठी होप के अंदर, देखिए ऐसे जो लोग हैं जो देश को विभाजन की बात करते हैं वो लोगों को बरगलाने के कायम करते हैं, तो उसने बरगलाने का काम शुरू कर दिया और आज हालात ऐसे हैं कि वो भागता फिर रहा है गलियों के अंदर। देश के कानून से बढ़कर कोई नहीं होता, इस चीज़ को समझ लीजिए। आप ऐसा मान सकते हैं कि आपके ऊपर कोई नज़र नहीं रख रहा, ये सब चीज़ें होती हैं। मतलब ऐसा हो- ये आज की डेट में जो गवर्नमेंट है वो बहुत ज़्यादा, इतनी ज़्यादा इंटेलिजेंट हो चुकी है, हर एक मोमेंट के ऊपर नज़र है। बस आपने कोई हरकत की, गवर्नमेंट ने आपका दरवाज़ा खड़खड़ा देना है, ऐसी हकीकत की बातें हैं। खैर बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में, और अगर आपको पसंद आई है तो मुझे कैसे बता सकते हैं, बेशक लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, और भी कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन ओपन है तो वहाँ पर आप अपने डाउट लिख सकते हैं। पीडीएफ के लिए मैं फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.